हेलो दोस्तों, welcome to DSD cars. और भाई नए साल यानी कि जनवरी 2023 में मारुति ने अपनी गाड़ियों की जो नई प्राइस लिस्ट है वो यहाँ पे दे दी है, यानी कि maruti new price list 2023 के बारे में आज के वीडियो में बात करेंगे। और मारुति एरेना के थ्रू बिकने वाली जितनी भी गाड़ियां हैं उन सब पे कितना कितना जो प्राइस है वो मारुति की तरफ से बढ़ाया गया है जनवरी 2023 में, वो सब आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें मारुति इको की, जो कि भाई मल्टीपर्पज़ व्हीकल है और काफ़ी ज़्यादा बिकता है इंडियन मार्केट में, क्योंकि अब ये गाड़ी नए इंजन के साथ में आ चुकी है, बेटर माइलेज आपको दे रही है पहले से। तो इस गाड़ी का जो बेस मॉडल है वो पहले आपको मिल रहा था पाँच लाख तेरह हज़ार दो सौ रुपये का, लेकिन अब वो आपको मिलेगा पाँच लाख चौबीस हज़ार सात सौ रुपये का, यानी कि साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये भाई बेस मॉडल पे बढ़ा दिए गए हैं फाइव सीटर वाले पे। उसके बाद फाइव सीटर एसी अगर आप लेते हैं तो उसमें भाई साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये बढ़ाए गए हैं, और सेवन सीटर का अगर आप स्टैंडर्ड लेते हैं तो उसमें भी साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये बढ़ाए गए हैं। Eeco five seater AC CNG में भाई साढ़े सोलह हज़ार रुपये बढ़ा दिए गए हैं, और मारुति के टूर भी फाइव सीटर स्टैंडर्ड पे साढ़े ग्यारह हज़ार, फाइव सीटर एसी पे साढ़े ग्यारह हज़ार, सेवन सीटर स्टैंडर्ड पे साढ़े ग्यारह हज़ार और टूर भी फाइव सीटर एसी सीएनजी पे साढ़े छः हज़ार रुपये मारुति की तरफ से बढ़ा दिए गए हैं। यानी कि भाई अब ये गाड़ी भी पहले से ज़्यादा महंगी यहाँ पे हो चुकी है। उसके बाद आते हैं मारुति इको के एम्बुलेंस शेल पे, तो उसमें भी भाई ग्यारह हज़ार रुपये बढ़ा दिए गए हैं। उसके अलावा Maruti Eeco ambulance 1.2 litre 5 MT पे ग्यारह हज़ार रुपये और Eeco cargo 1.2 litre MT पे ग्यारह हज़ार रुपये बढ़ा दिए गए हैं। वहीं इको कार्गो सीएनजी पे छः हज़ार रुपये और इको कार्गो एसी सीएनजी पे भी भाई छः हज़ार रुपये बढ़ा दिए गए हैं। उसके बाद आते हैं मारुति की सबसे सस्ती कार पे, लेकिन अब इस कार के दाम भी भाई आए दिन बढ़ते जा रहे हैं और ये कार भी धीरे धीरे आम लोगों की पहुंच से कहीं ना कहीं बाहर होती जा रही है। और जबकि अप्रैल 2023 में इस गाड़ी की बंद होने की न्यूज़ है, फिर भी भाई जो प्राइस है वो यहाँ पे बढ़ा दिए गए हैं। मारुति ऑल्टो का जो एलएक्सआई ऑप्शनल वेरिएंट है, जिसमें कि दो एयरबैग आपको मिलते हैं, वो अभी तक आपको मिलता था चार लाख आठ हज़ार रुपये में, लेकिन अब पंद्रह हज़ार रुपये बढ़ा के चार लाख तेईस हज़ार एक्स शोरूम में अब आपको भाई मिलने लगेगा। उसके अलावा स्टैंडर्ड वेरिएंट पे भी पंद्रह हज़ार रुपये बढ़ा दिए गए हैं और मारुति ऑल्टो के वीएक्सआई वेरिएंट पे पंद्रह हज़ार रुपये की बढ़ोतरी की गई है। Maruti Alto VXI plus पे पंद्रह हज़ार रुपये बढ़ाए गए हैं और मारुति टूर एच वन पे भी भाई पंद्रह हज़ार रुपये बढ़ा दिए गए हैं। मारुति ऑल्टो के सीएनजी एलएक्सआई वेरिएंट पे भाई दस हज़ार रुपये की बढ़ोतरी की गई है, यानी कि इसमें भी अच्छी खासी जो बढ़ोतरी है वो भाई जनवरी 2023 में मारुति ने कर दी है।
उसके बाद बात करें मारुति ऑल्टो की बड़ी बहन यानी कि मारुति ऑल्टो के टेन की, तो इस गाड़ी के भाई जो प्राइस है वो हम ये कह रहे थे कि बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। और पिछले कुछ महीनों में मारुति ने डिस्काउंट भी बढ़िया दिए, फिर भी भाई इस गाड़ी पे भी जो प्राइस बढ़ने का फ़र्क है वो कहीं ना कहीं ज़रूर पड़ा है, लेकिन बहुत ज़्यादा प्राइस इसके नहीं बढ़े हैं। मारुति ऑल्टो के टेन की अगर मैं बात करूं तो ऑल्टो के टेन का जो V X I one litre A G S है उस पर दस हज़ार रुपये बढ़ाए गए हैं। उसके बाद V X I plus A G S पे पाँच हज़ार रुपये, अल्टो के टेन एल एक्स आई में कोई पैसा नहीं बढ़ाया गया है। स्टैंडर्ड वेरिएंट में भी कोई पैसा नहीं बढ़ाया गया है। वी एक्स आई वेरिएंट में मैनुअल में पाँच हज़ार रुपये बढ़ाए गए हैं। अल्टो के टेन का जो V X I C N G variant है उसमें कोई पैसा नहीं बढ़ाया गया है। और Alto K ten V X I plus जो एक लीटर का मैनुअल ट्रांसमिशन है यानी कि टॉप मॉडल मैनुअल में, उस पर भी कोई भी पैसा भाई नहीं बढ़ाया गया है यहाँ पे। तो मार तो ज़रूर पड़ी है, खैर थोड़ी कम पड़ी है, ये भी शुक्र है, क्योंकि इस गाड़ी का जो प्राइस है वो पहले ही लोग कहते थे कि भाई ज़्यादा है। अब बात कर लेते हैं इतने दिनों तक top ten best selling cars की लिस्ट में एक नंबर पे राज करने वाली कार यानी कि मारुति वैगनार की, कि इस कार पे भाई कितना क्या पैसा बढ़ाया गया है, क्योंकि अभी भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो भाई इस गाड़ी को खरीद रहे हैं। तो मारुति वैगनार की अगर मैं बात करूं तो मारुति वैगनार का जो L X I C N G यानी कि सी एन जी का बेस मॉडल है वो पहले आपको मिलता था छः लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ का और अब आपको मिलेगा छः लाख तैंतालीस हज़ार का, यानी कि खाली भाई पाँच सौ रुपये यहाँ पे बढ़ाए गए हैं। उसके बाद WagonR V X I C N G पे केवल दो हज़ार रुपये बढ़ाए गए हैं। पेट्रोल में अगर बात करें मैनुअल ट्रांसमिशन में तो एल एक्स आई वेरिएंट में साढ़े पाँच हज़ार रुपये, वी एक्स आई वेरिएंट में सात हज़ार रुपये, जेड एक्स आई में सत्रह हज़ार रुपये और जेड एक्स आई प्लस में भाई सोलह हज़ार रुपये यहाँ पे बढ़ा दिए गए हैं। वहीं अगर आप वैगनार का Z X I plus dual tone लेते हैं तो उसमें भी सोलह हज़ार रुपये बढ़ाए गए हैं। अब बात करते हैं ऑटोमेटिक वेरिएंट की, तो वैगनार का वी एक्स आई ऑटोमेटिक उसमें बारह हज़ार रुपये बढ़ाए गए हैं, जेड एक्स आई ऑटोमेटिक में बाईस हज़ार रुपये और Z X I plus automatic में इक्कीस हज़ार रुपये बढ़ाए गए हैं। वहीं अगर आप ऑटोमेटिक में Z X I plus dual tone लेते हैं तो भाई उसमें भी इक्कीस हज़ार रुपये बढ़ा दिए गए हैं। टूर एच थ्री पे केवल साढ़े पाँच हज़ार रुपये बढ़ाए गए हैं और उसके बाद जो टूर थ्री सी एन जी है उसमें भाई केवल पाँच सौ रुपये की जो बढ़ोतरी है वो यहाँ पे की गई है, यानी कि वैगनार को भी भाई बढ़िया तरह से अंटे में ले लिया गया है और बढ़िया जो कीमत है यानी कि ज़्यादा जो प्राइस है वो कहीं ना कहीं वैगनार में यहाँ पे बढ़ा दिए गए हैं। और उसके बाद आते हैं मारुति एस्प्रेसो पे, तो मारुति एस्प्रेसो भले ही बहुत ज़्यादा नहीं बिकती है लेकिन फिर भी भाई price hike के फंदे से नहीं बच पाई है। इस गाड़ी पे भी जो थोड़ा बहुत फ़र्क है वो price hike का ज़रूर पड़ा है। तो मारुति एस्प्रेसो का जो स्टैंडर्ड यानी कि बेस मॉडल है उस पर कोई भी पैसा नहीं बढ़ाया गया, उसकी जो कीमत है वो अभी भी चार लाख पच्चीस हज़ार भाई रहने वाली है। उसके बाद L X I manual transmission पे पाँच हज़ार रुपये बढ़ाए गए हैं, V X I manual transmission पे पाँच हज़ार रुपये बढ़ाए गए हैं, लेकिन वी एक्स आई प्लस यानी कि टॉप मॉडल पे कोई भी पैसा नहीं बढ़ाया गया है। वी एक्स आई का जो ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है उस पर भाई दस हज़ार रुपये ज़रूर यहाँ पे बढ़ चुके हैं। और वी एक्स आई प्लस का जो ऑटोमेटिक है उस पर भी पाँच हज़ार रुपये बढ़े हैं। लेकिन L X I C N G और V X I C N G में भाई कोई भी बढ़ोतरी नहीं की गई है मारुति एस्प्रेसो में। अब आते हैं मारुति सेलेरियो पे। तो मारुति सेलेरियो पे भी भाई जो price hike का फ़र्क है वो यहाँ पे ज़रूर पड़ा है। मारुति सेलेरियो का जो एल एक्स आई यानी कि बेस मॉडल है वो आपको पहले मिल रहा था पाँच लाख पच्चीस हज़ार में, लेकिन अब भाई दस हज़ार रुपये बढ़ चुके हैं इस गाड़ी पे और ये आपको मिलेगा पाँच लाख पैंतीस हज़ार में। वहीं अगर वी एक्स आई की बात करें तो उस पर भाई आठ हज़ार रुपये बढ़ चुके हैं। जेड एक्स आई पे सोलह हज़ार रुपये, जेड एक्स आई प्लस पे आठ हज़ार रुपये और सी एन जी वेरिएंट पे भी तीन हज़ार रुपये यहाँ पे बढ़ चुके हैं। अगर मैं ऑटोमेटिक की बात करूँ तो सेलेरियो वी एक्स आई के ऑटोमेटिक पे तेरह हज़ार, जेड एक्स आई ऑटोमेटिक पे इक्कीस हज़ार और Z X I plus automatic पे तेरह हज़ार रुपये भाई बढ़ा दिए गए हैं। उसके बाद आते हैं मारुति की ज़बरदस्त तरीके से बिकने वाली गाड़ी यानी कि मारुति स्विफ्ट पे। तो मारुति स्विफ्ट का जो वी एक्स आई ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है उसमें भाई तेरह हज़ार रुपये बढ़ा दिए गए हैं। जेड एक्स आई के ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में तेरह हज़ार रुपये, Z X I plus automatic में भी तेरह हज़ार रुपये और Z X I plus automatic का अगर आप डुअल टोन लेते हैं तो उसमें भी तेरह हज़ार रुपये बढ़ा दिए गए हैं। बेस मॉडल यानी कि एल एक्स आई वेरिएंट जो कि शुरू होता था पाँच लाख इक्यानवे हज़ार नौ सौ से, वो अब शुरू होगा पाँच लाख निन्यानवे हज़ार पाँच सौ से, यानी कि आठ हज़ार जो हैं वो भाई बेस मॉडल में भी बढ़ा दिए गए हैं। स्विफ्ट के वी एक्स आई वेरिएंट में आठ हज़ार रुपये, जेड एक्स आई वेरिएंट में भी आठ हज़ार रुपये, जेड एक्स आई प्लस में भी आठ हज़ार रुपये और dual tone Z X I plus में आठ हज़ार रुपये भाई गाड़ी में बढ़ा दिए गए हैं। वहीं अगर सी एन जी वेरिएंट की बात करूं तो वी एक्स आई और Z X I C N G variant में केवल तीन हज़ार रुपये की जो वृद्धि है वो भाई यहाँ पे की गई है। उसके बाद आते हैं मारुति की सबसे ज़्यादा बिकने वाली सेडान यानी कि मारुति डिज़ायर पे, और अपने आप में काफ़ी बढ़िया गाड़ी है, लेकिन जो price hike है वो भाई इस गाड़ी में भी हो चुका है। तो डिज़ायर में ही आपको टूर एस वेरिएंट भी मिलता है, तो टूर एस पेट्रोल पे भाई तीस हज़ार रुपये यहाँ पे बढ़ चुके हैं और टूर एस सी एन जी पे बीस हज़ार रुपये की जो बढ़त है वो भाई हो चुकी है यहाँ पे। मारुति डिज़ायर की अगर बात करें तो वी एक्स आई ऑटोमेटिक में तेरह हज़ार रुपये, जेड एक्स आई ऑटोमेटिक में भी तेरह हज़ार रुपये और Z X I plus automatic में चौदह हज़ार रुपये बढ़ चुके हैं। मारुति डिज़ायर का जो एल एक्स आई यानी कि बेस मॉडल है वो पहले आता था छः लाख चौबीस हज़ार में, लेकिन अब आपको मिलेगा छः लाख चौवालीस हज़ार में, यानी कि बीस हज़ार रुपये भाई बेस मॉडल पे बढ़ चुके हैं। डिज़ायर वी एक्स आई पे आठ हज़ार रुपये, जेड एक्स आई पे भी आठ हज़ार, जेड एक्स आई प्लस पे नौ हज़ार, V X I C N G पे आठ हज़ार रुपये और Z X I C N G पे आठ हज़ार रुपये मारुति डिज़ायर में बढ़ चुके हैं।
उसके बाद आए मारुति की सब फोर मीटर कॉम्पैक्ट एसयूवी यानी कि मारुति ब्रेजा पे, क्योंकि मारुति ब्रेजा की जो सेल है वो ज़बरदस्त तरीके से हो रही है और कहीं ना कहीं भाई लोगों की गाड़ी काफ़ी पसंद भी आ रही है, लेकिन जो प्राइस है वो भाई मारुति ब्रेजा का भी यहाँ पे बढ़ चुका है। और सबसे ज़्यादा दुख आपको तब होगा जब आपको ये पता लगेगा कि बेस मॉडल में ही सबसे ज़्यादा जो प्राइस है वो बढ़ा है, यानी कि मारुति ब्रेजा का एल बेस मॉडल पहले आता था सात लाख निन्यानवे हज़ार एक शोरूम में और अब उसकी कीमत हो गई है आठ लाख उन्नीस हज़ार रुपये, यानी कि बेस मॉडल में ही भाई बीस हज़ार की जो बढ़त है वो यहाँ पे कर दी गई है। उसके अलावा जितने भी वेरिएंट्स मारुति ब्रेजा में आपको मिलते हैं उन सब में केवल और केवल आठ हज़ार रुपये की ही जो बढ़ोतरी की गई है सब वेरिएंट्स में, यानी कि बेस मॉडल जो सबसे ज़्यादा बिक रहा था उसी में भाई सबसे ज़्यादा पैसे यहाँ पे बढ़ा दिए गए हैं। बात कर लेते हैं मारुति अर्टिगा के बारे में, तो मारुति अर्टिगा भी भाई दबा के बिक रही है इंडियन मार्केट में और यहाँ पे भी जो price hike है वो आपको देखने को मिलेगी। मारुति अर्टिगा के वीएक्सआई ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में भाई चौदह हज़ार रुपये बढ़ चुके हैं, जेड एक्सआई ऑटोमेटिक में भी चौदह हज़ार रुपये और जेड एक्सआई प्लस ऑटोमेटिक में भी चौदह हज़ार रुपये बढ़ा दिए गए हैं। वहीं अगर एल एक्स आई यानी कि बेस मॉडल की बात करें तो वो शुरू होता था आठ लाख इकतालीस हज़ार से और अब वो शुरू होगा आठ लाख उनचास हज़ार से, यानी कि वहाँ पे केवल आठ हज़ार रुपये भाई बढ़ाए गए हैं। वी एक्स आई में भी आठ हज़ार और जेड एक्स आई में भी आठ हज़ार रुपये बढ़ाए गए हैं। लेकिन अगर जेड एक्स आई प्लस यानी कि टॉप मॉडल आप लेते हैं मैनुअल में भी, तो उसमें चौदह हज़ार रुपये भाई बढ़ा दिए गए हैं। Ertiga V X I C N G पे आठ हज़ार रुपये और Z X I C N G पे भी आठ हज़ार रुपये बढ़ा दिए गए हैं। अर्टिगा टूर एम का जो सी एन जी वेरिएंट है उसमें भी आठ हज़ार बढ़े हैं और जो पेट्रोल वेरिएंट है टूर एम का उसमें भी भाई आठ हज़ार रुपये की बढ़त यहाँ पे की गई है। तो मारुति अरेना के थ्रू बिकने वाली जो गाड़ियाँ उनका भी जो price hike है वो आपने यहाँ पे देख लिया। अब आपको भाई कैसा क्या फील हो रहा है प्राइस बढ़ने के बाद, क्योंकि कई भाइयों ने बुकिंग करा रखी होगी या कई भाई बजट बना रहे होंगे अपनी गाड़ी लेने का, लेकिन जो price hike है वो भाई आप लोगों के सामने है। तो यही था आज का वीडियो। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मुझे अपना सपोर्ट देते रहना। वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you दोस्तों।